हेलो दोस्तों, Let's Crack it में आपका स्वागत है। और Science Reporter Magazine January 2022 की आप लोगों के सामने है। मार्केट में तीस रुपये की मिलती है। इसकी PDF आपको अवेलेबल करा दी जाएगी, नीचे पड़ी हुई है। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको वहीं पर ही मिलेगा, ठीक है। वहाँ पर जाइएगा और वहाँ पर आपको दोनों तरीके की PDF मिल जाएगी। एक क्लीन PDF भी है, ई PDF जिसको कहते हैं, और एक दूसरी PDF जिसको पीपीटी PDF कहते हैं, वो भी आपको वहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी। ओके, अब अगर आप इसको खुद से पढ़ने के लिए बैठेंगे तो बहुत सावधानी से पढ़िएगा, क्योंकि लिखा हुआ है science and tech breakthroughs 2021 a snapshot. Okay, तो ऐसा लग रहा है कि पूरी मैगजीन के अंदर 2021 में क्या-क्या हुआ उन सारी चीज़ों को बताया गया होगा, बताया भी गया है, लेकिन UPSC के काम की बहुत ही कम चीज़ें यहाँ से निकल करके आती हैं। मतलब साइंटिफिक कम्युनिटी ही ऐसे आर्टिकल्स को समझ सकती है। इतनी डिटेल में इन्होंने इतने मतलब टफ आर्टिकल्स को यहाँ पर लिखा है जो कि UPSC की नज़रों में आने से रहे, ठीक है। तो हम देखेंगे, लेकिन ठीक है, हम देखेंगे कि उनमें से भी हमारे काम की क्या-क्या चीज़ें हो जाती हैं। ओके, तो कुछ ही चीज़ें यहाँ पर हमारे काम की हैं, उनको यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे। झूठ नहीं बोल रहे, ठीक है। 2021 में अगर आप देखें तो बहुत सारी चीज़ें हुई हैं साइंस एंड टेक में, हमने पढ़ी भी हैं, हर महीने की चीज़ें यहाँ पर लगभग पढ़ी हैं। ओके, और वो सारी चीज़ें भी आपको याद रखनी है, इस मैगजीन में वो सब कवर नहीं किया गया है, ठीक है। चलिए फिर आगे चलते हैं। और पहला जैसे ये आपको मिलेगा एडिटोरियल यहाँ पर दिया गया है और इसमें बताया गया है world's largest space telescope launch किया गया, दिसंबर में लॉन्च किया गया था और दिसंबर में इसके ऊपर मैगजीन आई थी जिसका नाम है James Webb telescope. Okay, space telescope. इसके बारे में मैंने डिटेल में आपको यहाँ पर पूरा कवर किया है, तो इस आर्टिकल को यहाँ पर स्किप करते हैं। हमने इससे दस गुना ज़्यादा चीज़ें इस आर्टिकल के अंदर कवर कर ली थी, तो इस मैगजीन को देखना यहाँ पर ना भूलें। चलिए चलते हैं साइंस एंड टेक ब्रेकथ्रूज जो कि 2021 में इन्होंने अपनी मैगजीन के अंदर दिए। मैंने एक भी अपनी तरफ से ऐड नहीं किया है, क्योंकि अगर मैं अपनी तरफ से ऐड करने बैठ गया तो फिर मुझे पूरे दो चार महीने लग जाएंगे इन चीज़ों को कवर करने के लिए। ओके, जैसे पहला आर्टिकल दिया गया है और नासा ने अपना जो स्पेसक्राफ्ट सूरज के लिए नासा का स्पेसक्राफ्ट है सन को यहाँ पर पूरी तरीके से जो आपकी उसके लिए इंफॉर्मेशन वहाँ से निकालने के लिए पार्कर सोलर प्रोब इसको यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है। ये काफ़ी समय से न्यूज़ में है, लेकिन 2021 में इसने पहली बार सूरज को टच किया और ये हमारे लिए काम की खबर हो जाती है। सूरज को टच किया और जो सूरज की सबसे बाहर की परत होती है जिसको कोरोना कहते हैं, उसके एटमॉस्फेयर को यहाँ पर क्रॉस कर गया, ठीक है। तो अब क्या है कि ये एक हिस्टोरिकल रिकॉर्ड बना है, अभी तक कोई भी स्पेस प्रोब इतना पास नहीं जा जा सका है सूरज के। ओके, नासा का स्पेसक्राफ्ट आपको पता होना चाहिए, पार्कर सोलर प्रोब इसका नाम है। सूरज के लिए ये मिशन था, पहला स्पेसक्राफ्ट यहाँ पर बना है। और अब इससे हमारा फ़ायदा क्या होगा, इससे हमें सूरज के बारे में और ज़्यादा डिटेल इन्फॉर्मेशन मिलेगी, उसका क्या इम्पैक्ट होता है नियर बाई प्लैनेट्स पर, हमें उसके बारे में भी पता लगेगा। हर एक जो साइंटिफिक खबर आती है वो किसी ना किसी न्यूज़पेपर में पब्लिश होती है जो कि बेसिकली साइंस एंड टेक को कवर करता है। ऐसे ही ये भी यहाँ पर आपकी पब्लिश हुई अमेरिकन फिजिकल सोसाइटी। UPSC इस तरीके की चीज़ें नहीं पूछता, इसलिए जहाँ पर भी आपको ये चीज़ें दिखें आप उनको ना तो अपने नोट्स में लिखेंगे ना ही उनको याद करेंगे, ठीक है। बट आपको ये याद रखना है कि हाँ भाई ये चीज़ें मार्केट में चल रही हैं। <clears throat> उसके बाद अगली न्यूज़ की तरफ चलते हैं।
एच टू जो कि सबसे ज़्यादा आपको पता चलेगा कि सुलझा हुआ तत्व आपको मिलेगा आवर्त सारणी का। Estimations of the three D distribution of molecules and atomic H two in nearby galaxy. आपकी जो गैलेक्सी है, देखिए पहले तो स्टडी किसने की है, स्टडी की है साइंटिस्ट ऑफ रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि बेंगलुरु में आपको मिलेगा। इन्होंने एस्टिमेट किया है कि थ्री डी डिस्ट्रीब्यूशन देखने के लिए मिला है मॉलिकुलर एंड एटॉमिक हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन के दो अणु मिलकर के एक हाइड्रोजन बनाते हैं, एच टू आपको देखने के लिए मिलेगा। इसका थ्री डी डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर देखने के लिए मिला है नियर बाई गैलेक्सी। अब ये हमारे काम की खबर बिल्कुल भी नहीं हो जाती, ठीक है। और इससे बेसिकली हमें ये पता लगेगा कि स्टार फॉर्मेशन प्रोसेस किस तरीके से होती है और इवोल्यूशन ऑफ द गैलेक्सी किस तरीके से होता है। स्टडी कहाँ पब्लिश हुई, मैंने बताया कि आप, आप इसको नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो जस्ट इतना याद रखो कि हाँ, नियर बाई गैलेक्सी के अंदर कहीं ना कहीं एटॉमिक जो आपकी एच टू होती है उसका थ्री डी डिस्ट्रीब्यूशन देखने के लिए मिला है। ओके, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। उसके बाद एक टर्म आई जिसका नाम है far far out. Most distance object देखने के लिए मिली है हमारे सोलर सिस्टम में। और एक ये हमने बेसिकली जब इसको देखा तो ये हमें दिखाई नहीं दे रही थी, कुछ धुंधला धुंधला सा दिखाई दे रहा था, तो हमने इसका नाम रख दिया फार फार आउट, मतलब बहुत बहुत दूर है, हमें सही से दिखाई भी नहीं दे रही। ओके, तो इसका निक नेम है far far out, which was discovered in 2018, 2018 में इसको यहाँ पर डिस्कवर किया गया था, लेकिन अब इसको रिकॉग्नाइज कर लिया गया है कि ये है क्या चीज़। ओके, तो as the far far of object yet found in the solar system, the international Gemini observatory ने इस चीज़ को फाउंड किया है और अदर टेलीस्कोप्स भी इसके साथ में आपका इन चीज़ों को डिस्कवर कर रहे हैं। और the object was designated by the international astronomical unit. ये बेसिकली एक प्लेनेटरी ऑब्जेक्ट ही यहाँ पर निकला जिसको हमने फार फार आउट नाम दिया था। अब देखिए इस, इसमें से आपके काम की क्या खबर हो जाती है, कुछ भी खबर काम की आपकी नहीं होती, ये नाम भी आपसे यहाँ पर नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। इस चीज़ की भी यहाँ पर आप बात को समझिएगा। उसके बाद यहाँ पर ये आर्टिकल देखिए लिखा हुआ है organic matter from an asteroid. एक एस्टेरॉयड में ऑर्गेनिक मैटर यहाँ पर देखने के लिए मिला है। एस्टेरॉयड का नाम है इटोकावा। इस नाम को आप यहाँ पर याद रखोगे, ऐसा पूछा जा सकता है कि अभी अभी इटोकावा नाम का एक वर्ड न्यूज़ में रहा, ये क्या है। ओके, ऑर्गेनिक मैटर और वाटर जो कि दोनों एक नेसेसरी कंडीशंस होती हैं किसी भी ग्रह पर लाइफ के लिए, ऐसी ही एक कंडीशन एस्टेरॉयड इटोकावा पर देखने के लिए मिली है। किसने रिसर्च की? Royal Holloway University of London ने। आपको नहीं नाम याद रखना। The single grain nick name दिया गया है इसको Amazon sample from the asteroid, जो कि एस्टेरॉयड से सैंपल यहाँ पर लाए गए थे, उनमें से एक सैंपल उसका नाम अमेजोन यहाँ पर दिया गया। ये आपको याद नहीं रखना है, ठीक है। और इसमें हमें यहाँ पर पता चला है कि ऑर्गेनिक मैटर की प्रेजेंट यहाँ पर है। This is for the first time that organic matter, जो कि आपको जनरली आपके सोलर सिस्टम में नहीं मिल रहा है, okay, that could serve as a chemical precursor for the beginning of life. ये हमारा इस चीज़ को सुलझा सकता है कि वहाँ ग्रह पर किसी तरीके की लाइफ मौजूद रही होगी, और ये, ये भी दिखाता है कि आपकी जो लाइफ है वो इसी चीज़ से ही यहाँ पर शुरू होगी। Of the life on earth has been found on the surface of asteroid. तो ज-, उस, उस एस्टेरॉयड पर लाइफ जैसी कंडीशन, अर्थ जैसी कंडीशंस यहाँ पर देखने के लिए मिल सकती हैं। ओके, तो ये पॉइंट आपको यहाँ से इतना जानना था।
अब अगर हम यहाँ पर बात करें तो इसके अंदर आपको और क्या चीज़ यहाँ पर याद रखनी है, तो ये आपका जो मिशन था, ये मिशन जाक्सा के हायाबुसा टू नासा के ओसिरिस रेक्स मिशन के द्वारा यहाँ पर पूरा किया गया, जो कि इस चीज़ के बारे में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर खोज कर रहे हैं। ओके, तो ऐसा सब चीज़ें यहाँ पर आपको पता लगेगा। Both of these mission have identified exogenous materials on the target asteroids Ryugu and Bennu. इन दोनों का नाम भी आपको दिमाग में रखना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है पिछली बार से। ओके, तो जाक्सा जो आपकी स्पेस एजेंसी है जापान की, उसका हायाबुसा टू जो मिशन है वो आपका रोग्यू एस्टेरॉइड्स के लिए है और नासा का जो ओसिरिस रेक्स मिशन है ये आपका बेनू एस्टेरॉइड्स के लिए यहाँ पर है और ये दोनों भी इसी चीज़ को खोज रहे हैं कि ऑर्गेनिक मैटर मिलता है या नहीं मिलता है। ओके, तो ये आपका हो गया। Discovery of first X-ray from the Uranus. तो यूरेनस नाम का जो आपका ग्रह है वहाँ से एक्स रेज रिलीज़ हो रही हैं और उसकी डिस्कवरी यहाँ पर कर ली गई है। यूरेनस को आइस जायंट कहते हैं, पूरा बर्फ़ से बना हुआ है और अर्थ से भी चार गुना बड़ा ये ग्रह एक तरीके से आपका है और यहाँ से एक्स रे इमिट हो रही है, उसको यहाँ पर ऑब्जर्व किया गया। ये जो ऑब्जर्व किया गया वो चंद्रा एक्सरे ऑब्जर्वेटरी जो कि नासा की है उसके द्वारा यहाँ पर इसको रिकॉर्ड किया गया, ऑब्जर्व किया गया और ये पहली बार ऐसा हुआ है कि एक्सरे यूरेनस से यहाँ पर रिलीज़ हो रही हैं। तो इससे हमें क्या पता चलेगा कि जो यूरेनस है वो इतना जायंट कैसे है, उसकी और क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, उसके बारे में हम और क्या-क्या जान सकते हैं, उसके बारे में ये सारी चीज़ें हमें इससे पता लगेंगी। डिस्कवरी कहाँ पब्लिश हुई, not important at all. Most detailed ratio image of Andromeda galaxy. Andromeda is a galaxy, okay, आपको ये uh, बात पता होनी चाहिए। और यहाँ से हमें बेसिकली रेडियो इमेजेस देखने के लिए मिल रही हैं। रिसर्चर्स ने डिटेल्ड रेडियो इमेज यहाँ पर निकाली हैं और माइक्रोवेव फ्रीक्वेंसी ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर नहीं याद रखनी, बट ये ज़रूर से याद रखो कि अभी-अभी जो एंड्रोमेडा गैलेक्सी है वहाँ से रेडियो इमेजेस को डिटेल्ड एनालिसिस यहाँ पर किया गया है। इमेज हेल्प करेंगी सिर्फ उन्हीं चीज़ों में जो कि हम बार-बार यहाँ पर देखते हैं कि जो उस गैलेक्सी है उसकी क्या-क्या रीजन्स हैं और उनमें किस-किस तरीके से प्लैनेट्स का डिस्ट्रीब्यूशन हो रखा है, ओके, और क्या-क्या नए स्टार्स वहाँ पर मौजूद हो रहे हैं, ओके। तो उस गैलेक्सी के बारे में हमें यहाँ पर और ज़्यादा पता चलेगा, ओके। और इसके बारे में अगर आप देखो तो एंड्रोमेडा गैलेक्सी के स्ट्रक्चर के बारे में भी पता लगेगा और, और भी चीज़ें यहाँ पर देखने के लिए पता चलेंगी मोर डिटेल में, ओके। तो ये सब चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। किसने पब्लिश की कैसा आपको याद नहीं रखना है, ये, ये उनको याद रखना है जिन्होंने किया है या फिर जिनको इससे फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। आपको सिर्फ एग्जाम के हिसाब से चीज़ों को पढ़ना है। First detection of light behind a black hole, black hole के पीछे से लाइट का पहला डिटेक्शन यहाँ पर किया गया है, ओके। ये एक इंपॉर्टेंट स्टडी यहाँ पर हो जाती है और ये स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के एस्ट्रोफिजिस्ट ने इस चीज़ को यहाँ पर देखा और एक सुपर मैसिव ब्लैक होल उसके पीछे से लाइट को स्पॉट किया गया directly. Okay, the black hole is around 10 million times more massive than the sun. Sun से 10 गुना बड़ा ब्लैक होल था and situated in the centre of galaxy, एक गैलेक्सी के सेंटर पर यहाँ पर मौजूद होता है और 800 मिलियन लाइट ईयर्स अवे है पृथ्वी से। This detection fulfil the prediction of Albert Einstein theory of general relativity. उसकी थ्योरी को यहाँ पर बेसिकली ये जो लाइट डिटेक्शन है ये उनकी थ्योरी को प्रूव कर सकता है। The first ever recording of X-ray emission but detailed in paper Nature. ये आपके काम का नहीं है, हालांकि हमने गैलेक्सीज के बारे में बहुत कुछ पढ़ा है। Science Reporter Magazine में भी और द हिंदू के साइंस एंड टेक में भी हमने गैलेक्सीज़ के बारे में, ब्लैक होल्स के बारे में काफ़ी कुछ जाना है कि क्या होते हैं ये, किस तरीके से लाइट का एमिशन होता है, किस तरीके से लाइट जो है वो एस्केप नहीं कर सकती, क्या होता है event horizon, we have detailed discuss. Okay, आपको मिलेगा first commercial reprogrammable satellite launch किया गया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो जाती है, ऐसी न्यूज़ निकल करके आती है और UPSC इनमें से क्वेश्चन निकाल लेता है। ओके, यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया है दुनिया का पहला commercial fully flexible software defined satellite. देखिए, जब आप एक सैटेलाइट को यहाँ पर छोड़ते हैं तो उसका एक, एक अपना पर्पज़ होता है कि हाँ भी वो किस तरीके से आपका किस चीज़ को ऑब्जर्व करने के लिए यहाँ पर छोड़ा जा रहा है, किस ऑर्बिट में यहाँ पर छोड़ा जाएगा। आपने इसको छोड़ दिया, आपने वहाँ से अपना काम भी कर लिया, आपको जो चाहिए था वो भी आपको मिल गया, अब क्या वो बेकार हो जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि उसको रीप्रोग्रामेबल कर लिया गया है, मतलब हम उसे उस ऑर्बिट में से हटाकर किसी और पर्पज़ के लिए भी यूज़ ले सकते हैं। ऐसा ही पहला सैटेलाइट यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा छोड़ा गया है जिसका नाम है यूटेलसैट। ओके, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है। पूरा नाम इसका मिलेगा यूटेलसैट क्वांटम, और जुलाई में इसको फ्रेंच गुयाना से यहाँ पर लॉन्च किया गया। तो ये आपका ई एस ए के द्वारा यानी यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा छोड़ा गया है। The sophisticated reprogrammable telecommunication satellite, ये कैपेबल है, आपको रेस्पॉन्ड देगा ऑफ चेंजिंग डिमांड, जैसा कि आप उससे चाहेंगे काम कराना। डाटा ट्रांसमिशन आप उसकी स्पीड को चेंज करना चाहते हैं वो भी कर पाएंगे, और सिक्योर कम्युनिकेशन भी अवेलेबल कराएगा अगले 15 सालों तक। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर मिलेंगी। तो हम क्या है कि उसके रेस्पॉन्ड को अपनी डिमांड के हिसाब से चेंज कर सकते हैं कि उसे किस ऑर्बिट में ले जाना है या फिर उससे किस चीज़ का एनालिसिस कराना है। ओके, लिखा हुआ है बैक्टीरिया में help to grow plants on Mars. तो ऐसे बैक्टीरिया यहाँ पर डेवलप किए गए हैं जो कि मार्स पर आपके प्लांट्स को ग्रो कर सकते हैं। ओके, तो ये क्या है कि जो स्पेस क्राफ्ट्स यहाँ पर जाते हैं या फिर मार्स मिशंस यहाँ पर जाते हैं, वहाँ पर वो एस्ट्रोनॉमर्स अपने खुद के खाने की चीज़ें जो हैं वो उगा पाएंगे, जिससे कि आपके जो मिशंस हैं वो और ज़्यादा लंबे हो सकते हैं, हमें स्टडी के लिए और ज़्यादा टाइम यहाँ पर मिल सकता है। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। स्टडी में यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद भी इन्वॉल्व है जो कि इंडिया में है, तो इंडिया में भी इसका योगदान यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। और ऐसे बैक्टीरिया यहाँ पर फाउंड किए गए हैं। द आइसोलेटेड स्ट्रेन, ये इस बैक्टीरिया फैमिली से बिलोंग करते हैं, आपको याद नहीं रखना है। ओके, तो ऐसे जो प्लेसेस हैं जहाँ पर फूड को उगाना सक्सेसफुल नहीं है, वहाँ पर प्लांट्स को उगाना मिनिमल रिसोर्सेज में, आपके पास वाटर भी लिमिटेड ही होता है, मार्स पर आप अगर मिशन लेकर के जाते हो तो ये माइक्रोब्स जो हैं वो हेल्प कर सकते हैं आपका प्लांट की ग्रोथ में। और ऐसी जो स्ट्रेसफुल कंडीशंस होती हैं जिनमें एक प्लांट नहीं उग पाता, उनमें ये माइक्रोब्स आपकी यहाँ पर हेल्प करेंगे। इंडिया में भी इसका योगदान देखने के लिए मिल रहा है, तो आपको ये पता होना चाहिए। उसके बाद material dealt self repairs mechanical damages, तो आपको यहाँ पर मिलेगा एक मटेरियल, बेसिकली एक क्रिस्टल यहाँ पर डेवलप किया गया है Indian Institute of Science and Research जो कोलकाता बेस्ड है उन्होंने यहाँ पर डेवलप किया है। एक क्रिस्टल मटेरियल है जिसका नाम है बाईपरलाजोल ऑर्गेनिक क्रिस्टल। आप, मुझे नहीं लगता ये पूछा जाएगा, ठीक है, बट फिर भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। PCS जैसी परीक्षाओं में इसको पूछ लेते हैं, ठीक है, कि कौन सी आईआईटी ने इसको यहाँ पर डेवलप किया है, ओके, आईआईटी खड़गपुर ने साथ मिलकर के डेवलप किया है। तो ये क्या है कि अपने आप को सेल्फ रिपेयर कर लेता है, ये एक ऐसा मटीरियल है, ये अपने आप को सेल्फ रिपेयर कर लेता है विदाउट एनी आउटसाइड इंटरवेंशन, यानी ह्यूमन नीड की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती। और राइट, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। कभी-कभी आपका मोबाइल गिर जाता है तो वो टूट जाता है, उसकी स्क्रीन पूरी टूट जाती है, उसका बैक टूट जाता है, ओके। तो ये जो हैं चीज़ें, ये अपने आप अगर रिपेयर हो जाएँ तो आपको बार-बार रिप्लेस करने की या रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से आप इसको अलग-अलग तरीके से यूज़ भी कर सकते हो, okay. First manipulation of anti matter, तो ये आपको सिर्फ एंटी मैटर के बारे में पता होना चाहिए, आपको सिर्फ इतना ही डीप में यहाँ पर जाना पड़ता है। और बेसिकली क्या है कि साइंटिस्ट ने यहाँ पर डिक्लेयर किया है दुनिया का पहला laser based manipulation of anti matter. Anti matter के अंदर भी मैनिपुलेशन किया है, तो ये बहुत ही डीप हो जाता है, UPSC इतना डीप में नहीं जाएगा। एंटी मैटर के बारे में पूछ सकता है बस। एंटी मैटर जो है वो आपका is a matter comprising anti particles. देखिए आपके हर एक पार्टिकल्स होते हैं, उनमें आपका कोई भी पदार्थ है, मटेरियल है, उसके अंदर जो पार्टिकल्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूटेड रहते हैं। अगर उस मटेरियल से अपोजिट अगर हम इन पार्टिकल्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दें दूसरी दिशा में, तो आप देखेंगे कि वो बन जाता है आपका एंटी मैटर। तो जो आपका चार्ज है वो किस दिशा में यहाँ पर है मटेरियल के अंदर, अगर उससे दूसरी दिशा में अगर चार्ज को यहाँ पर सेट कर दिया जाए तो वो मैटर एंटी मैटर बन जाता है, ओके। तो पार्टिकल्स एंटी पार्टिकल्स बन जाते हैं और मैटर एंटी मैटर यहाँ पर बन जाता है, ओके। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। Since anti matter annihilates when coming in contact with matter, okay, they are exceptionally hard to make and control and had never been manipulated with the laser. Laser से इनको अभी तक मैनिपुलेट नहीं किया गया था, और लेकिन अब यहाँ पर आप देखोगे कि पहली बार इनको मैनिपुलेट किया गया है, ओके। तो इससे हमारी काफ़ी ज़्यादा जो मिस्ट्रीज पहली यहाँ पर हैं कि किस तरीके से एंटी मैटर रेस्पॉन्स करेगा ग्रेविटी की कंडीशंस में। हम मैटर को तो देखते हैं कि किस तरीके से करता है, वो नीचे की तरफ आता है, एंटी मैटर क्या ऊपर की तरफ जाएगा, ये सब चीज़ें हमें नहीं पता थी, लेकिन अब हमें इसके बाद ये चीज़ें यहाँ पर पता लगनी शुरू हो जाएंगी। उसके बाद कैटालिस्ट के क्षेत्र में एक स्टडी यहाँ पर हुई है, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक कैटलिस्ट यहाँ पर डेवलप किया गया है। कुछ प्रोफेसर्स हैं, कुछ यूनिवर्सिटी जिसके अंदर मिली हुई हैं, आपको याद नहीं रखना। ये एक नए कैटलिस्ट के साथ निकल करके आए हैं, that is even smaller than a nano scale. Nano scale से भी छोटा कैटलिस्ट यहाँ पर है। इसके अंदर कुछ नई प्रॉपर्टीज़ हैं। देखिए कैटलिस्ट क्या होता है, एक केमिकल रिएक्शन जब आप करा रहे होते हैं तो उसके बीच में केमिकल रिएक्शन की स्पीड को तेज करने के लिए आपको कुछ पदार्थों की ज़रूरत पड़ती है जिनको कैटलिस्ट यहाँ पर कहा जाता है। उन कैटलिस्ट में अगर आप देखें तो मेटल्स का यूज़ आप यहाँ पर कर सकते हो। कभी-कभी आप देखो कि, अ, कुछ हद तक ऑयल्स वगैरह का भी यूज़ यहाँ पर किया जाता है और एंजाइम्स का यूज़ भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ओके, तो मेटल्स का यूज़ आपको करने के लिए मिलता है, एंजाइम्स का यूज़ यहाँ पर करने के लिए मिलता है। और अभी-अभी एक, अ, जो साइंटिस्ट है जिनको नोबेल प्राइज़ यहाँ पर दिया गया केमिस्ट्री के क्षेत्र में आपको मिलेगा कि उन्होंने एक तीसरे तरीके का एंजाइम भी यहाँ पर डिस्कवर किया है, जो कि मैंने आपको Science Reporter Magazine में कवर करा दिया है। ये आपको मिलेगा एक और कैटलिस्ट जो कि स्मॉलर है, नैनो स्केल, अ, से भी छोटा आपको मिलेगा और इससे एफिशिएंसी भी इंप्रूव होगी, नई प्रॉपर्टीज़ भी इसको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। ओके, वाटर ट्रीटमेंट में ये यूज़ किया जा सकता है। Have more efficient catalyst for several uses, like आप इसको वाटर ट्रीटमेंट में भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट, तो जस्ट इतना याद रखो, ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ये वाला जो आपका था जो कि नोबेल प्राइज़ जिसको यहाँ पर दिया गया वो ज़रूर पूछा जाएगा, तो उस वीडियो को ज़रूर देख लेना, ठीक है। उसके बाद एक नैनो मेल, अ, कैमलियन, ये एक तरीके का स्मॉलेस्ट रेप्टाइल यहाँ पर डिस्कवर किया गया। आप देखिए ये फिंगर की उस पर यहाँ पर बैठा हुआ है, ठीक है। तो ये स्मॉलेस्ट एडल्ट रेप्टाइल है, इससे छोटा, अ, कोई भी जो रेप्टाइल है वो अभी तक नहीं ढूंढा गया है। इसका नाम ये है, आप इसको देख सकते हैं। चटपटी खबरें होती हैं ये। Homo bodoensis, new species of human ancestors. Okay, ये, अ, डिस्कवर किए जा रहे हैं ह्यूमन की जो आपका ट्री है, उनका जो पूरा वंश है, किस तरीके से हम प्री हिस्टोरिक टाइम से अब तक निकल करके आए, इन चीज़ों के ऊपर स्टडी यहाँ पर चलती रहती है। और यहाँ पर एक नई स्पीसीज़ ऑफ ह्यूमन एंसेस्टर्स उसको यहाँ पर डिस्कवर किया गया है, जिसका नाम है होमो बोडियनेसिस। ओके, बोडोएंसिस। ओके, तो ये ऐसा कुछ मुझे नहीं लगता पूछा जाएगा, किस तरीके से पूछेंगे। अभी अभी एक नई स्पीसीज़ खोजी गई, उसका नाम बताइए। ओके, ऐसा क्वेश्चन निकल सकता है, PCS जैसी परीक्षाओं में आता है, लेकिन इससे ज़्यादा में नहीं, ठीक है। और इसके बारे में बताया गया है कि ये अफ्रीका में रहा करते थे और लगभग half a million year ago की ये बात है। ओके, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। कौन से न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई, नॉट इम्पोर्टेंट, और ये सब भी आपको नहीं पढ़ना, जस्ट आपको इसका नाम पता होना चाहिए कि इन चीज़ों के ऊपर भी काम चल रहा है। उसके बाद डायनासोर दो तरीके के निकल करके आए, एक है आपका फ्रिल्ड डायनासोर की, अ, फॉसिल देखने के लिए मिले, और ऐसे ही आपको न्यू डकबिल डायनासोर के फॉसिल देखने के लिए मिले। एक भी न्यूज़ आपके काम की नहीं है, ये उन लोगों के काम की है जिनको इनमें इंटरेस्ट है। अगर आपको डायनासोर्स के बारे में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, आप इनको पढ़िए, इनकी पूरी स्टडी भी आप पढ़ सकते हैं, आपको मिल जाएगी किसी भी रिसर्च पेपर के अंदर। ओके, Two atom technology enables data storage in the thinnest unit. तो ये एफर्ट यहाँ पर जो लगाए गए हैं ये इन यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा लगाए गए हैं, मैं इनका नाम भी नहीं लेना चाहूँगा, ठीक है। Have resulted in designing of the world's tiniest technology. दुनिया की सबसे पतली टेक्नोलॉजी यहाँ पर डेवलप की है, सिर्फ दो एटम्स को मिला करके इन्होंने एक टेक्नोलॉजी यहाँ पर बनाई है। आप देखिए कि कोई भी टेक्नोलॉजी आपको बनानी है उसके अंदर बहुत सारे एटम्स यहाँ पर यूज़ किए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर जस्ट टू एटम्स का यूज़ करके इन्होंने एक टेक्नोलॉजी यहाँ पर डेवलप की है। ओके, टू एटम्स का मतलब आप समझते हैं नैनो स्केल से भी छोटा। ओके, तो इनोवेशन में फंडामेंटली इंप्रूव इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स में ये चीज़ यूज़ की जा सकती है in the terms of speed, thickness, और अगर आपको एनर्जी यूटिलाइजेशन बढ़ाना है तो अभी आप इसको यूज़ कर सकते हो, अगर आपको उसकी थिकनेस को कम करना है तो अभी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, और अगर आपको उसकी स्पीड को बढ़ाना है तो अभी आप इसको यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो इनोवेशन जो है वो quantum mechanical electron tunnelling systems वगैरह में यूज़ किया जा सकता है, जहाँ पर बहुत ही पतली लेयर्स की ज़रूरत पड़ती है एटम्स की, तो ये यहाँ पर हेल्पफुल हो सकता है। इसके बाद new graphene nano channel develop किया गया है वाटर फिल्टरेशन के लिए, और जो ग्रेफीन है उसकी अपनी एक परत होती है और उस परत को यहाँ पर बेसिकली अगर हम देखें तो ये रिसर्चर्स हैं, इन्होंने यहाँ पर फाइंड किया according to which little channels between graphene sheets. देखिए ग्रेफीन्स की शीट्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगी, उन सीट्स के बीच में आप देखो कि कई सारे पोर्स यहाँ पर होते हैं। एक एक जब आप एटम्स को जोड़ोगे, ग्रेफीन जो है वो कार्बन का बना हुआ होता है, ठीक है। देखो इमेज को यहाँ पर देखने की कोशिश करो, एक कार्बन का एटम, दूसरा कार्बन का एटम, तीसरा कार्बन का एटम, ये तीनों चीज़ें जुड़ी हुई हैं। फिर आपकी दूसरी शीट यहाँ पर आ जाएगी, एक दो तीन यहाँ पर आ गई, ठीक है, ये जुड़ा हुआ। तो जब आप इसको बिल्कुल सटा दोगे तो यहाँ पर कुछ गैप इस तरीके का रह जाएगा कि यहाँ से अगर हम वाटर को ऊपर से डालें तो वो नीचे फिल्टर होकर के आएगा, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर डेवलप की गई है, तो आपको ये समझना था, बाकी चीज़ें आपकी रहने भी तो चलेगा, ठीक है। तो जो आपके छोटे छोटे गैप्स यहाँ पर रह जाते हैं बिटवीन ग्रेफिन शीट्स के बीच में, उनको हम यहाँ पर आइडल कर सकते हैं, उनको हम यूज़ कर सकते हैं वाटर फिल्टरेशन के लिए। ओके, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर पता होना चाहिए था। इसकी इमेज शायद मुझे लगा देनी चाहिए थी, ठीक है। तो ये, ये आपको इतना पॉइंट यहाँ पर ध्यान में रखना था। तो ये जो गैप्स इसके बीच में है, दोनों सीट्स के बीच में है, ये आपके वाटर फिल्टरेशन के लिए भी यूज़ किए जा सकते हैं और साथ ही साथ जो नैनो स्केल टॉक्सिन्स होते हैं उनके लिए भी यूज़ किए जा सकते हैं, उनके फिल्टरेशन के लिए भी यूज़ किए जा सकते हैं। लिटिल होल्स गैप्स यहाँ पर हो सकते हैं, इनके पोटेंशियल एप्लीकेशंस देखने के लिए मिलते हैं और कुछ भी नहीं है न्यूज़ के अंदर, ठीक है। दुनिया का सबसे बड़ा lakes, world's biggest lakes uncover climate change pattern. दुनिया की कुछ लेक्स हैं उनके ऊपर स्टडी यहाँ पर की गई और जो अर्थ की बिगेस्ट फ्रेश वाटर लेक्स हैं, क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट उनके ऊपर यहाँ पर सीधा सीधा पड़ रहा है, उस चीज़ को यहाँ पर डिस्कवर किया गया। तो ऐसा पिछले 16 सालों की स्टडी यहाँ पर की गई। रिमोट सेंसिंग इन्फॉर्मेशन का यूज़ किया गया कि किस तरीके से क्लाइमेट चेंज इम्पैक्ट करता है कार्बन फिक्सेशन पैटर्न को, जो कि एक लेक के अंदर देखने के लिए मिलता है। 11 लेक्स चुनी गई पूरी दुनिया की, उन पर स्टडी की गई, नासा के द्वारा फंड ये आपकी स्टडी है।
स्टडी ने इस चीज़ के बारे में बताया कि ये जो जितनी भी बड़ी वाटर बॉडीज़ होती हैं ये किस तरीके से कार्बन को फिक्स करती हैं। ऑल्सो इन्होंने ये भी बताया कि किस तरीके से चेंजिंग एनवायरनमेंट इस प्रोसेस को इम्पैक्ट कर रहा है। देखिए कार्बन फिक्सेशन कुछ नहीं है, वातावरण में कार्बन होती है, आप उसको एब्जॉर्ब करके कुछ समय तक अपने अंदर रखो, this is water fixation. Okay, और ये जो प्रोसेस है इसको कहते हैं कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन, और ये जो लेक है इसको कहते हैं कार्बन सिंक। ठीक है, ये तीन टर्म होती हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो हर एक चीज़ यहाँ पर आपकी किसी ना किसी तरीके से या तो कार्बन रिलीज का काम करती है या फिर कार्बन फिक्सेशन का काम करती है। ट्रीज़ हैं, कार्बन फिक्सेशन का काम यहाँ पर करते हैं। वाटर बॉडीज़ हैं, वेटलैंड है, ये कार्बन, अ, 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 सिक्वेस्ट्रेशन का वर्क यहाँ पर करते हैं। ठीक है, तो इन चीज़ों को यहाँ पर बचाने की बात चलती रहती है। तो ऐसे ही आपको ये मिलेगा कि फ्रेश वाटर बॉडीज़ हैं, इनको यहाँ पर सेव करने की बात है। क्या कार्बन फिक्सेशन रेट किस तरीके से चेंज होता है, मान लो कि एक ईयर में कितने गीगाटन कार्बन को स्टोर करती हैं तो अगले साल कितना कर रही हैं, ठीक है, इस तरीके से वो रेट किस हिसाब से चेंज हो रहा है। Which is the rate at which the, uh, algae photosynthesis in the lake. Okay, मुझे लगता है मुझे और डिटेल में यहाँ पर जाना पड़ेगा। मान लीजिए कि ये एक लेक है, लेक के अंदर अलग-अलग तरीके की एल्गी पाई जाती हैं, लाइक डाई एटम्स हैं, साइनोबैक्टीरिया है, डायफ्लैजिलेटा है। ओके, ये आपको कुछ तरीके की एल्गीज मिल जाएंगी। ये एल्गी फोटोसिंथेसिस यहाँ पर करती हैं, फोटोसिंथेसिस करती हैं, यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। और, अ, फोटोसिंथेसिस के दौरान, अ, सी ओ टू को यहाँ पर एब्जॉर्ब करती है। ओके, जैसा कि आपका प्लांट बिहेव करते हैं सेम लाइक में बिहेव आपकी एल्गी करती हैं। सी ओ टू को एब्जॉर्ब करेंगी, एब्जॉर्ब करके ये आपकी नीचे सिंक होना शुरू हो जाती है और इसी को कार्बन फिक्सेशन कहते हैं। और ये प्रोसेस एक स्वच्छ साफ फ्रेश वाटर लेक में ही हो सकती है जिसमें एल्गी अच्छी मात्रा में प्रेजेंट यहाँ पर आपको मिले। ओके, तो इस तरीके से एक लेक कार्बन फिक्सेशन करती है। तो इस फिक्सेशन को कार्बन फिक्सेशन रेट कहते हैं। जितनी तेज़ी से एल्गी यहाँ पर, अ, बढ़ेगी, ग्रोथ होगी उसकी, जितनी तेज़ी से फोटोसिंथेसिस होगा, उतना ही ज़्यादा कार्बन फिक्सेशन रेट यहाँ पर होगा। और क्लाइमेट चेंज के कारण ये पैटर्न जो है वो चेंज हो रहा है और हमें इस, अ, पैटर्न को यहाँ पर बेसिकली हटाना पड़ेगा, इस पैटर्न को चेंज करना पड़ेगा। ओके, तो लेक यहाँ पर चेंज हो जाती है अगर ये पैटर्न यहाँ पर चेंज होता है। उसके अलावा फूड चेन भी यहाँ पर पूरी तरीके से इम्पैक्ट होती है। अगर फोटोसिंथेसिस पर्टिकुलर रेट से नहीं हुआ तो आपकी फूड चेन पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। ओके, इसको कभी और डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट ये थ्योरी आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए कि किस तरीके से carbon fixation in a water body यहाँ पर होता है। एल्गी के द्वारा होता है, सिर्फ फ्रेश वाटर में नहीं, आपको ओशियंस के अंदर भी ये चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी। ओके, ओशियन में भी ये चीज़ें होती हैं और एल्गी के कारण ही आपका एल्गल ब्लूम नाम की टर्म आती है, यूट्रोफिकेशन टर्म भी यहाँ पर निकल करके आती है, जो कि बेसिकली मेजर रीज़न होते हैं नाइट्रेट लीचिंग का, फर्टिलाइज़र लीचिंग का। ठीक है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद लो कॉस्ट का हाइड्रोजन फ्यूल प्रोडक्शन यहाँ पर किया गया है। आईआईटी बॉम्बे ने के रिसर्चर्स ने, अ, मिलकर के इस काम को यहाँ पर किया है और एक नया कैटलिस्ट यहाँ पर ढूंढा है जो कि हाइड्रोजन के प्रोडक्शन की प्रोसेस को यहाँ पर बढ़ा सकता है फ्रॉम the water. देखिए वाटर का फॉर्मूला होता है एच टू ओ। आपको इसको तोड़ने के लिए केमिकल रिएक्शन करनी पड़ती है जिससे कि आप यहाँ पर two H plus O two यहाँ पर निकाल पाओ। ठीक है, ये इस तरीके से शायद ये रिएक्शन होती है, ठीक है। यहाँ पर आपने हाइड्रोजन बना लिया, इसको आप फ्यूल के रूप में यूज़ करोगे, लेकिन उससे पहले आपको वाटर को यहाँ पर तोड़ना पड़ेगा। तो इसकी स्पीड को यहाँ पर बढ़ाने के लिए कैटलिस्ट डेवलप किया गया है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक कैटलिस्ट किसी भी केमिकल रिएक्शन की स्पीड को बढ़ाने के लिए यूज़ होता है। तो एक कैटलिस्ट को यहाँ पर यूज़ किया गया है, तो इससे हम जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी प्राप्त कर पाएंगे, क्योंकि एक प्रोसेस जो पहले एक मिनट लेती थी अब वो दस सेकेंड में हो रही है, तो हमें छः गुना ज़्यादा एनर्जी देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। तो ये मटेरियल जो है वो कोबाल्ट को यहाँ पर लेकर के बनाया गया है, और कोबाल्ट एक मेटल बेसिकली है, मैंने आपको बताया मेटल्स का यूज़ किया जाता है, स्पेशली ऑक्सीजन और इन्होंने इसके साथ में यहाँ पर मिलाई है, तो इससे एच टू के प्रोडक्शन को यहाँ पर बढ़ाया जा सकता है। और हाइड्रोजन चूँकि एक फ्यूल है और क्लीन फ्यूल है, रिन्यूएबल फ्यूल है, हम इसको ग्रीन और सस्टेनेबल इकोनॉमी के रूप में यूज़ कर सकते हैं। क्लीन और एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छा होगा, और नए जो हाइड्रोजन फ्यूल्स बन करके आ रहे हैं वो भी एनवायरमेंटल फ्रेंडली देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद समुद्रयान मिशन यहाँ पर लॉन्च किया गया, scientific submersible deep ocean exploration mission 29 अक्टूबर 2021 को इंडिया ने इसको लॉन्च किया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ज़रूर क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए। ओके, नाम से ही है समुद्रयान। डीप ओशन में जाएंगे, वहाँ पर किस तरीके की फ्लोरा है, फोना है, किस तरीके के मिनरल्स हैं, उन सभी को एक्सप्लोर करेंगे। और ये एक मैंड मिशन है, आप इसको याद रखना, इसके अंदर आदमी बैठ करके जाएंगे, ये खाली नहीं जाएगा। ओके, ये मिशन जो है वो अंडरटेक किया जा रहा है by National Institute of Ocean Technology के द्वारा, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अंदर है। तो इस तरीके से जो हम नई डीप सी टेक्नोलॉजीज डेवलप करेंगे, प्रोजेक्ट एक्सप्लोर करेगा ओशियंस के अंदर कि और क्या क्या क्लीन एनर्जी के रिसोर्सेज देखने के लिए मिल सकते हैं, ड्रिंकिंग वाटर के भंडार हमें और कहाँ कहाँ देखने के लिए मिल सकते हैं, साथ ही साथ ब्लू इकोनॉमी यानी कि फिशरीज़ वगैरह या फिर जो आपके रेयर मिनरल्स हैं वो कहाँ पर मिल सकते हैं, उन चीज़ों की बात की गई है। The project has projected India into the elite club of countries. पहले ये तकनीक जो है वो आपकी Russia, US, France, Japan, China, ये सब इन कामों को कर चुके हैं। अब इंडिया भी इस डीप सी मिशन को यहाँ पर लॉन्च कर रहा है। तो इंडिया का पहला मैंड ओशियन मिशन है, ये लॉन्च किया गया है और ये पांच कंट्रीज़ पहले से हैं, इंडिया छठा कंट्री यहाँ पर बना है। लगभग छः हज़ार करोड़ रुपए का डीप ओशियन मिशन लॉन्च किया गया था सरकार के द्वारा, उसका ही एक हिस्सा समुद्रयान मिशन यहाँ पर है। और इसके अंदर तीन पर्सन यहाँ पर जाएंगे जो कि 6000 मीटर की गहराई पर जाएंगे। तो इसके लिए आपको ऐसे इक्विपमेंट चाहिए जो कि 6 किलोमीटर नीचे आपका जो प्रेशर है वाटर का उसको यहाँ पर झेल सकें, जैसा कि आप हॉलीवुड मूवीज़ में यहाँ पर देखते हैं। Okay, will enable exploration of ocean resources, drinking water के resources, clean energy, blue economy को प्रमोट करेगा और साथ ही साथ जो डीप सी माइनिंग है उसको भी रियलिटी बनाने की कोशिश की जाएगी 2022 तक, जो कि चल रहा है दिसंबर 2022 तक की बात हो रही है। ठीक है, ये चीज़ आपको मिलेंगी। उसके अलावा कमीशन किया गया largest floating solar power सो, सोलर फोटोवोल्टिक प्रोजेक्ट। देखिए सोलर लाइट एक रिन्यूएबल एनर्जी है और इसका हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। तो सबसे बड़ा सोलर पावर प्रोजेक्ट यहाँ पर लगाया गया है, वो भी तैरता हुआ, और ये लगाया गया है एनटीपीसी के द्वारा। डायरेक्ट पॉइंट निकलता है कि किसने लगाया, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन ने। कहाँ पर लगाया है, तो आंध्र प्रदेश के अंदर विशाखापट्टनम में आपको देखने के लिए मिलेगा और ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और एनटीपीसी का बेसिकली एक पावर प्लांट है जिसका नाम है Simhadri super thermal power plant, उसके ही पास में इस चीज़ को यहाँ पर सेटअप किया गया है ताकि जो बिजली है वो भी यहाँ पर प्रोवाइड की जा सके जो भी बन करके आएगी। ठीक है, ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। उसके बाद इंडिया, इंडिया के अंदर C S I R central leather research institute, उन्होंने अपना फुटवियर साइजिंग सिस्टम यहाँ पर लॉन्च किया है। आप जब जूते खरीदने के लिए जाते हैं तो आपके पैर का साइज़ यहाँ पर मापा जाता है, वो, वो साइज़ यहाँ पर मापने के लिए हम इंटरनेशनल जो मेथड्स हैं यूएस वगैरह के, उनका यूज़ करते हैं। हमारे पास अपना फुटवियर साइजिंग सिस्टम नहीं था, लेकिन अब यहाँ पर सेंट्रल, अ, अ, जो आपका लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट है चेन्नई का, उन्होंने ये सिस्टम यहाँ पर डेवलप किया है। इंडिया पॉप-, इंडियन पॉपुलेशन के लिए three D digital imaging techniques का यूज़ करके, थ्री डायमेंशनल फुट स्कैनर्स का यूज़ करके इस चीज़ को यहाँ पर डेवलप किया गया है। ओके, जस्ट इतना आप यहाँ पर याद रखो कि ये चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगी। ये तो कुछ छोटी-छोटी सी चीज़ें यहाँ पर हो गई। फिर दो एक आर्टिकल और छोटे-छोटे आपको देखने के लिए मिलेंगे, लाइक इंडियन रिसर्चर्स ने इन्वेंट किया है, क्या नाम है इसका, इसका नाम है molecular pyro electric nano generator, जिससे कि ग्रीन इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर प्रोड्यूस की जा सके। ओके, तो जनरेटर यहाँ पर तैयार किया है, नैनो लेवल का है, इस चीज़ को आप यहाँ पर याद रखोगे, बहुत छोटा जनरेटर यहाँ पर डेवलप किया गया है और इंडियन रिसर्चर्स के द्वारा ये काम किया गया है। जस्ट एक स्लाइड आपके काम की है, आप इससे ज़्यादा डिटेल में नहीं जा सकते एज ए UPSC एस्पिरेंट। तो इंडिया के रिसर्चर्स ने डेवलप किया है एक अल्टरनेटिव जिससे ग्रीन इलेक्ट्रिसिटी आप यहाँ पर हासिल कर सकते हो। इसका नाम है मॉलिक्यूलर पायरो इलेक्ट्रिक नैनो जनरेटर्स। ये यूज़ करता है ऑर्गेनिक मटेरियल का, याद रखना इस चीज़ को, made of iron and cobalt, ऐसे ऑर्गेनिक मटेरियल जो कि आयरन और कोबाल्ट के बने हुए होते हैं, which can harvest environmental friendly electricity, जिसको ग्रीन इलेक्ट्रिसिटी के लिए यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है, from waste heat to reduce air pollution and global warming. Okay, तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखिए। देखिए वेस्ट हीट का यूज़ करेंगे एनर्जी को प्रोड्यूस करने में, ग्रीन इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने में। वेस्ट हीट वो हीट होती है जो कि प्रोड्यूस की जाती है पावर स्टेशंस के द्वारा अपने जो सिस्टम है उनको रन करने के दौरान। व्हीकल इंजन्स के द्वारा भी वेस्ट हीट यहाँ पर रिलीज़ की जाती है। तो हम इस वेस्ट हीट को और, और साथ ही साथ industrial plant like oil refinery है या फिर स्टील मेकिंग प्लांट्स हैं, वो भी वेस्ट हीट को यहाँ पर जनरेट करते हैं। तो ये इस वेस्ट हीट के कारण आपको देखने के लिए मिलेगा कि ग्रीन हाउस गैसेस भी यहाँ पर निकल जाती हैं और साथ ही साथ एयर पॉल्यूशन भी यहाँ पर होता है। तो इसके ज़रिए हम ग्लोबल वार्मिंग को कम कर सकते हैं। हम इस वेस्ट हीट का यूज़ करेंगे, जितने भी ऐसे कोबाल्ट और आयरन युक्त ऑर्गेनिक मैटर होंगे उनको एक बॉक्स में बंद करेंगे, ओके, और ये आपका नैनो जनरेटर है बेसिकली, ठीक है। ये आप देखोगे तो ये नैनो जनरेटर है और इसके ज़रिए हम वेस्ट हीट के ज़रिए इसको ऑपरेट करेंगे और यहाँ से हम ग्रीन इलेक्ट्रिसिटी हासिल करेंगे। पूरा डिटेल में जानने के लिए आपको इसके ऊपर दो से तीन घंटा वेस्ट करना पड़ेगा। इसकी रिसर्च पेपर डाउनलोड करके आपको इसके ऊपर जाना पड़ेगा। क्यों जाना है, ठीक है, क्यों जाना है इस चीज़ के ऊपर, ठीक है, बस बात ख़त्म करो कि इससे अच्छे मेथड्स हमारे पास मौजूद हैं लिखने के लिए, हमें लिखना है, ठीक है। इन लोगों का काम है कि ये इस चीज़ को बढ़ावा दें, ठीक है, इनका काम है इस चीज़ को डिस्कवर करना, ठीक है। अगर ये चीज़ को डिस्कवर नहीं करेंगे तो फिर इनका काम कैसे चलेगा, ठीक है। और ये सब चीज़ें आप समझो कि हमारे लिए किस काम का है। हम UPSC एस्पिरेंट हैं, हम तीन घंटे इसी चीज़ पर वेस्ट नहीं कर सकते कि हम इस चीज़ को यहाँ पर देखें। तो अगर इससे अगला आर्टिकल देखें तो आपको मिलेगा कि हमें जो बिल्डिंग्स अपनी यहाँ पर नई बनानी है वो सारी की सारी एनर्जी एफिशिएंट होनी चाहिए, यानी ग्रीन फ्यूचर और क्लीन फ्यूचर की तरफ यहाँ पर जाने की बात हो रही है। अच्छा, यहाँ पर कुछ भी काम का नहीं है, आपको शुरुआत करनी है यहाँ से। तो इसको अगर जूम किया जाए तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि energy efficiency arise from using technology. देखिए, पहले बात तो आपको इसका मतलब समझ में आना चाहिए कि एनर्जी एफिशिएंसी होती क्या है। हम एक सर्टेन एनर्जी का सोर्स यहाँ पर यूज़ करते हैं, उससे आप यहाँ पर देखो कि कितना ज़्यादा पॉल्यूशन यहाँ पर हो रहा है तो और एनर्जी कितनी यूज़ हो रही है। मान लो ज़्यादा एनर्जी यूज़ हो रही है तो वो जो हमारा एनर्जी का सोर्स है वो एनर्जी एफिशिएंट नहीं है। अगर कम एनर्जी यहाँ पर यूज़ हो रही है तो वो सोर्स हमारा एनर्जी एफिशिएंट है। कुल मिला के हमें एनर्जी को बचाना है, जो बिजली हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं उसको यहाँ पर बचाना है। तो एनर्जी एफिशिएंसी ऐसी टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ इसके अंदर करना है जिसके अंदर कम से कम एनर्जीज़ की रिक्वायरमेंट हो और सेम फंक्शन यहाँ पर देखने के लिए मिले। लाइक हम पहले यहाँ पर यूज़ करते थे कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लाइट बल्ब, जो ब्लू कलर, सॉरी, जो रेड कलर के यहाँ पर जलते थे, लेकिन उसके, अ, अ, उसमें हमें देखने के लिए मिला कि बहुत ज़्यादा एनर्जी यहाँ पर कंज्यूम हो रही है, तो हमने उसको ख़त्म किया और एलईडी बल्ब लेकर के आए यहाँ पर। इसमें हमारी कम बिजली की खपत यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। तो इसी तरीके के सोर्सेज हमें यहाँ पर अपनी जो बिल्डिंग्स हैं उनमें यहाँ पर लगाने हैं। तो इनके कुछ फ़ायदे हैं और आपके जो भी सोर्सेज यहाँ पर होने चाहिए एनर्जी एफिशिएंट, उनमें कुछ प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर होनी चाहिए, लाइक मिनिमम निगेटिव इम्पैक्ट होना चाहिए एनवायरनमेंट पर, और नेचुरल रिसोर्सेज एफिशिएंटली यूटिलाइज होने चाहिए। Excessive utilization of natural resources not good, unsustainable practices होती हैं वो। और साथ ही साथ should prevent destruction of local natural habitat and biodiversity, वो भी प्रिजर्व रहनी चाहिए। एनर्जी रिड्यूस होनी चाहिए, वाटर की डिमांड भी कम होनी चाहिए, एयर और वाटर पॉल्यूशन तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ जो constructive waste material during the process of energy आपका बचा तो उसको रीयूज़ करने का भी आपको यहाँ पर प्लान करना है, और इससे आपकी ऑक्यूपेंट जो प्रोडक्टिविटी है वो भी यहाँ पर बढ़ेगी। एक्सपर्ट्स ने ये बात कही है कि अगर हम एनर्जी एफिशिएंट जो सोर्सेज हैं उनका यूज़ करते हैं तो हम thirty to fifty percent reduction कर सकते हैं अपने एनर्जी कंजम्पशन में, forty percent reduction fresh water की डिमांड में कम कर सकते हैं। साथ ही साथ वाटर के कंजम्पशन में भी हम forty to sixty five percent reduction कर सकते हैं और ऑपरेशनल कॉस्ट भी हमारी कम हो सकती है।
ओके, ये चीज़ भी आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। The most popular green building जो इंडिया के अंदर यहाँ पर बनी वो उसका नाम है आपका सुजलोन वन अर्थ, जो कि पुणे के अंदर लोकेटेड है। इस, अ, अ, बिल्डिंग को L E E D platinum rating भी दी गई है 2010 में, और इसके जो, अ, प्रिंसिपल आर्किटेक्ट हैं, अ, उनका नाम भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, याद रखने की ज़रूरत नहीं है। और इन्होंने कहा है कि 90% of building receive its, uh, uh, energy from the natural daylight. तो सूरज की रोशनी से ही अपनी 90% बिजली यहाँ पर इसको मिलती है बिल्डिंग को। तो ये बिल्डिंग आप देखोगे कि एनर्जी एफिशिएंट यहाँ पर है। ओके, अब इसके अंदर अगर हम यहाँ पर देखें तो इस चीज़ को आप इग्नोर करेंगे, आप यहाँ पर देखेंगे कि क्या चीज़ें लिखी हुई हैं। There are two types of printers, ठीक है। तो यहाँ पर, आ, आ, इसी में से एक चीज़ को यहाँ पर उठा करके लाया गया हूँ और इसमें आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि दो टाइप ऑफ प्रिंटर यहाँ पर आपको दिखाए गए हैं। तो आपसे साइंस एंड टेक के अंदर डिफरेंस पूछा जा सकता है कि what is the difference between robotic printers and gantry printers. Okay, ये दोनों हैं जो कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज़ में यूज़ यहाँ पर होते हैं, ये भी आपको याद रखना है। जो रोबोट प्रिंटर्स होते हैं have advantage of being more mobile movable, तो ये ज़्यादा मोबाइल होते हैं, मतलब आप इनको एक जगह से दूसरी जगह पर, अ, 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 शिफ्ट कर सकते हो, मूव कर सकते हो, जबकि जो आपके गैंट्री प्रिंटर्स होते हैं उनको आप मूव नहीं कर सकते। पहला डिफरेंस आपको यहाँ पर पता चला। And of being able to print certain complex print due to the six axis movement. तो दूसरा पॉइंट आपको पता चलेगा कि जो रोबोट प्रिंटर्स होते हैं उनके अंदर सिक्स एक्सिस मूवमेंट होता है और ये कॉम्प्लेक्स जो प्रिंट्स होते हैं उनको भी प्रिंट करने के काम में आ सकता है। ये कुछ थ्री डी प्रिंटिंग के यहाँ पर आपको इफेक्ट देखने के लिए मिलेंगे। ओके, जबकि गैंट्री प्रिंट जो है, अ, वुड हैव डिफिकल्टीज विद, ये इस काम को यहाँ पर नहीं कर सकता। तो दूसरा डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलेगा in robotic and gantry printers, दोनों में डिफरेंस है। Gantry printers on the other hand have cost and stability advantages. अच्छा, गैंट्री जो प्रिंटर्स हैं उसके अंदर जो आपकी कॉस्ट भी कम आती है, स्टेबिलिटी भी उसकी यहाँ पर अच्छी है। Okay, they offer the ability to make large prints, ये लार्जर प्रिंट्स बनाने के लिए यूजफुल हो सकता है। And even print entire buildings in one go, और एक ही बार में पूरी जो बिल्डिंग है वो यहाँ पर प्रिंट की जा सकती है। और जो रोबोट प्रिंटर्स हैं वो इसकी कुछ लिमिट्स यहाँ पर हैं, वो इस काम को नहीं कर सकते। तो दोनों के कुछ एडवांटेजेस कुछ डिसएडवांटेजेस आपको दिए गए हैं, ये आपको पता होने चाहिए। इसके अलावा रेटिंग सिस्टम की अगर हम बात करें तो एक बिल्डिंग कितनी ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंट है उससे रिलेटेड कुछ, अ, अ, रेटिंग यहाँ पर डेवलप की गई है जो कि बिल्डिंग्स को दी जाती है। जैसे पहली आपको इंडिया की मिलेगी, that is green rating for integrated habitat assessment, in, uh, short इसको गृह कहा जाता है, ठीक है। तो गृह नाम से ही स्पष्ट हो गया घर, ओके, और बिल्डिंग आपको मिलेगा कि गृह काउंसिल, ओके। तो इंडिया का एकमात्र इंडिजीनियस रेटिंग सिस्टम है याद रखिएगा इसका नाम है गृह क्राइटेरिया और ये इसलिए डिज़ाइन किया गया था जो आपकी इस तरीके की बिल्डिंग्स हैं या फिर कंस्ट्रक्शन प्रैक्टिसेस हैं उनमें क्लाइमेट का कितना ध्यान रखा जाता है, एनवायरनमेंट का कितना ध्यान रखा जाता है और एनर्जी एफिशिएंसी का कितना ध्यान रखा जाता है, उन चीज़ों को देखते हुए ये रेटिंग यहाँ पर दी जाती है। ये एक बेसिकली रेटिंग टूल है जिससे आप असेस करते हो द परफॉर्मेंस ऑफ बिल्डिंग। तो बिल्डिंग्स की परफॉर्मेंस को असेस करने के लिए क्या वो नेशनली एक्सेप्टेबल बेंचमार्क्स को पूरा करती हैं या नहीं करती हैं। ये एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस भी देखती हैं बिल्डिंग की, इस चीज़ को भी याद रखना। ग्रीन बिल्डिंग का टाइटल भी इनके द्वारा दिया जाता है। ओके, ये पॉइंट भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। तो ये चीज़ें हैं कि एनर्जी से लेकर के एनवायरमेंटल प्रिंसिपल्स सभी का ध्यान यहाँ पर रखा जा रहा है। गृह अटेम्प्ट्स टू क्वालिफाई एस्पेक्ट कि एनर्जी कंजम्पशन कितना है, वेस्ट जनरेशन कितना है, रिन्यूएबल एनर्जी एडॉप्शन कितना है, ये सारी चीज़ें भी इसके अंदर देखी जाती हैं। तो जितना हो सकता है उतना मैनेज, कंट्रोल और रिड्यूस करना है ताकि बेस्ट पॉसिबल एक्सटेंट यहाँ पर प्रोवाइड किया जा सके। गृह प्रोजेक्ट ऑन इसका टारगेट भी है कि 30 टू 50% रिडक्शन एनर्जी कंजम्पशन में अगर हम कर सकते हैं इस रेटिंग सिस्टम की मदद से, क्योंकि लोगों को लगेगा कि हमें रेटिंग लेनी है तो वो अपनी बिल्डिंग्स को एनर्जी एफिशिएंट बनाने की कोशिश करेंगे। तो इनका टारगेट भी है कि 30 टू 50% रिडक्शन करेंगे एनर्जी कंजम्पशन में, और एंड यूज़ एनर्जी कंजम्पशन में भी आप देखने के लिए मिलेगा कि 40% रिडक्शन की बात है। अब ये बहुत डिटेल में हो गया, बस आप इतना समझो कि एनर्जी कंजम्पशन में भी इनके रिडक्शन के कुछ टारगेट्स यहाँ पर हैं। उसके बाद आपको दूसरा एक और यहाँ पर सिस्टम मिलेगा जिसका नाम है प्रारूप। प्रारूप जो है वो डेवलप्ड किया गया था जब नाइन्थ गृह गृह समिट हो रही थी। ये आपकी गृह काउंसिल है, इसकी नाइन्थ समिट जब यहाँ पर हो रही थी 2017 में, तो इसको यहाँ पर आपका डेवलप किया गया to demystify the myth that sustainable is not affordable. देखिए जनरली ऐसा माना जाता है कि जैसे आपके वो बिजली के बल्ब थे, ठीक है, एलईडी से पहले वाले फ्लोरोसेंट बल्ब जो थे वो आपके यहाँ पर दस रुपये का मिलता है, ओके, मार्केट में अब भी दस रुपये का ही है, लेकिन जो आपके एलईडी बल्ब्स हैं वो नब्बे रुपये के यहाँ पर मिलते हैं। तो बात ये आ रही है कि जब हम दस रुपये में बिजली प्राप्त कर सकते हैं तो नब्बे रुपये का बल्ब यहाँ पर क्यों लेना। यहाँ पर आ जाता है आपका अफोर्डेबिलिटी का इशू। मतलब अगर आप सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस की तरफ मूव कर रहे हैं यानी एलईडी बल्ब्स की तरफ जा रहे हैं तो आपको चीज़ें महंगी पड़ेंगी। ये एक मिथ था, ये एक बेसिकली धारणा थी लोगों के मन में, इसको तोड़ने के लिए ये प्रारूप जो है वो यहाँ पर लेकर के आए गए। ओके, इसके अंदर आप देखो कि हमने इस चीज़ को गलत साबित किया कि अगर आप सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस की तरफ जाते हैं तो वो आपके लिए अफोर्डेबल नहीं होती हैं। इस बात को हमने तोड़ा, इस बात को गलत साबित किया। हमने गवर्नमेंट ने स्कीम शुरू की, दस रुपये में ही एलईडी बल्ब देने की शुरुआत की, ये सब काम यहाँ पर शुरू किए कि आप अफोर्डेबल है। ओके, तो इतना पॉइंट आपको यहाँ पर इस चीज़ से ध्यान रखना था, बाकी आपको यहाँ पर इससे कुछ नहीं पढ़ना। ठीक, तो प्रारूप ये शुरू किया गया कि सस्टेनेबल अफोर्डेबल है, इस चीज़ को प्रूव करना है और ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा एक कोड निकल करके आया, कमर्शियल और रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स के लिए अलग-अलग कोड्स यहाँ पर डेवलप किए गए। इंटरनेशनल मार्केट की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। कमर्शियल बिल्डिंग्स के लिए कोड था एनर्जी कंजर्वेशन बिल्डिंग कोड, ठीक है, ई सी बी सी। और ये जितनी भी कमर्शियल बिल्डिंग्स थी, लाइक होटल थे, ऑफिसेज थे, हॉस्पिटल्स थे, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस थे, शॉपिंग मॉल्स थे, इन सभी के लिए ये रेटिंग यहाँ पर प्रोवाइड करेगा। ये कोड यहाँ पर आपका इस तरीके से तैयार किया गया। इसके अलावा रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स के लिए अलग से कोड था जिसका ना, नाम है इको निवास संहिता, ठीक है, E N S part one. Okay, ये पार्ट वन और पार्ट टू दो तरीके से यहाँ पर लॉन्च किया गया। पार्ट वन जो है वो आपका प्रोविज़न रखता है कि एनर्जी एफिशिएंट बिल्डिंग्स एनवलप यहाँ पर तैयार किए जाएँ, और पार्ट टू भी इसका यहाँ पर है। इतना डिटेल में आपको नहीं जाना, water pumping, common lighting area, आप सिर्फ इतना समझो कि यहाँ पर आपका जो कमर्शियल एरियाज़ हैं उनके लिए एनर्जी कंजर्वेशन बिल्डिंग कोड यहाँ पर है, और इको निवास संहिता रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स के लिए एक कोड यहाँ पर बनी हुई है। अगर हम बात करें दोनों के बारे में अलग-अलग, तो एनर्जी कंजर्वेशन बिल्डिंग कोड आपको मिलेगी ई सी बी सी, और ये ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के अंदर में वर्क करती है, यानी बी ई ई का स्टार रेटिंग प्रोग्राम आपको यहाँ पर ये देखने के लिए मिलेगा। ओके, और इनकी अपनी एनर्जी परफॉर्मेंस इंडेक्स भी है जिसके बेस पर ये कोड यहाँ पर काम करती है, और इसके अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा कि सभी कमर्शियल बिल्डिंग्स पर ये लागू है। It is estimated that E C B C compliant buildings are twenty percent more efficient. जिन भी बिल्डिंग्स को इस तरीके का स्टेटस यहाँ पर दिया जाता है उनके अंदर लाइटिंग की सुविधा अच्छी होती है, नेचुरल लाइटिंग का यूज़ ज़्यादा करते हैं, ट्वेंटी परसेंट अच्छा जो यहाँ पर लाइटिंग का सोर्स उनके अंदर देखने के लिए मिल जाएगा compare to the conventional buildings. Okay, ऐसे ही एक इसके अंदर E C B C plus target यहाँ पर है। ओके, उसके अंदर आपको thirty to thirty five percent more efficient मिल जाएंगी। इसके अलावा super E C B C buildings भी यहाँ पर टाइटल दिया जाता है जो कि चालीस से लेकर के पैंतालीस परसेंट एफिशिएंट मिल जाएंगी। ओके, फिर यहाँ पर आ जाता है आपका इको निवास संहिता, जो भी रेसिडेंशियल हाउसेज हैं उनके लिए आपको देखने के लिए मिलेगा कि एडिक्वेट वेंटिलेशन घर के अंदर है या नहीं है, नेचुरल डे लाइट घर के अंदर आती है नहीं आती है, फिर पूरे दिन सिर्फ बल्ब ही जलते रहते हैं। ओके, तो इन सबको देखते हुए इको निवास संहिता जो सिस्टम है यहाँ पर आपका ये जो है वो दिया जाता है। और इस तरीके से नेचुरली अगर आप अपने घर को कूल रख पाते हो ड्यूरिंग समर और गर्म रख पाते हो ड्यूरिंग विंटर, तो इस चीज़ की आपको ये मिलेगा कि एयर कंडीशनिंग की भी रिक्वायरमेंट आपको कम मिलेगी। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए इको निवास संहिता यहाँ पर डेवलप की गई है। ये बेसिकली एक तरीके से गाइडलाइंस यहाँ पर हैं और इनके मुताबिक यहाँ पर बताया जाता है कि आप किस तरीके से जो है अपना बिजली है उसको यहाँ पर बचा सकते हो, एनर्जी एफिशिएंट यहाँ पर हो सकते हो। लाइक आप थर्मल इंसुलेटिंग मटेरियल यूज़ कर सकते हो अपने घर की छतों पर, आप एक्सटर्नल वॉल्स को जो है वो लाइट वेट इंसुलेटिंग ब्रिक से यहाँ पर बना सकते हो। साथ ही साथ जो विंडोज़ हैं वो अच्छे साइज़ की होनी चाहिए, एडिक्वेट साइज़ की होनी चाहिए, और direct solar radiation does not fall on the glass during the summer month. Okay, और ये सब चीज़ें इनके ज़रिए आप जो है वो अपनी बिल्डिंग को एफिशिएंट बना सकते हो। ऐसा ही आपको ये कोड भी देखने के लिए मिल जाएगा।
तो ये आपका बिल्डिंग और उससे रिलेटेड कुछ संहिताएँ हो गई और ये आपको पता होना चाहिए कि गृह काउंसिल वगैरह क्या होती है। इसके अलावा आके हम बात करें can we do without nuclear energy. देखिए न्यूक्लियर एनर्जी की तो डिमांड यहाँ पर बढ़ी रही है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट तो बढ़ी रही है, ठीक है। डिमांड बढ़ेगी तो प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा और nuclear energy is considered as renewable energy sources, but the material जो हम इसके अंदर यूज़ करते हैं like uranium, thorium, these are not renewable. Okay, दूसरी प्रॉब्लम न्यूक्लियर एनर्जी के साथ ये है कि इससे बहुत ज़्यादा रेडियो एक्टिव वेस्ट यहाँ पर जनरेट होता है। तो दो तो प्रॉब्लम हो गई यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि रेडियो एक्टिव वेस्ट जनरेट हो रहा है और साथ ही साथ जो यूरेनियम वगैरह के सोर्सेज हैं वो भी इतने ज़्यादा नहीं है। तीसरी जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो है न्यूक्लियर डिज़ास्टर। यहाँ पर जो बात की गई है ये इसी प्रॉब्लम के बारे में है कि न्यूक्लियर डिज़ास्टर जैसी जो प्रॉब्लम्स हैं क्या उनको रोकने के लिए हम न्यूक्लियर एनर्जी के प्रोडक्शन को बिल्कुल ही बंद नहीं कर सकते? Can we do without nuclear energy? अगर हम न्यूक्लियर एनर्जी को प्रोड्यूस ही ना करें, ठीक है, तो फिर काम चल जाएगा क्या? तो ये चीज़ें हम यहाँ पर देखते हैं। देखिए कई सारे डिज़ास्टर्स यहाँ पर देखने के लिए मिले, लेकिन हम दो बड़े डिज़ास्टर्स की बात करेंगे। लाइक एक मार्च में हुआ, एक अप्रैल में हुआ, डेट अलग-अलग हैं, अभी हम यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। पहला आपको डिज़ास्टर मिलेगा यहाँ पर चेरनोबिल डिज़ास्टर, जो कि 1986 में हुआ, 26 अप्रैल को यहाँ पर देखने के लिए मिला। उसके 25 साल भी यहाँ पर हो गए उस डिज़ास्टर को 2021 में। ओके, तो 26 अप्रैल को यहाँ पर हुआ। दूसरा जो डिज़ास्टर है वो था आपका फुकुशिमा दाइची न्यूक्लियर डिज़ास्टर, जो कि मार्च में यहाँ पर हुआ था। और अगर मैं इसकी आपको एग्जैक्ट डेट बताऊँ तो वो थी 11 मार्च 2011। ओके, ये दोनों के दोनों यहाँ पर डिज़ास्टर देखने के लिए, इनमें बहुत ज़्यादा जो लाइफ्स हैं वो यहाँ पर लॉस्ट हुई, बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी डैमेज हुई, बहुत सारे रुपए यहाँ पर बर्बाद हुए। ओके, इकोनॉमिकल, एनवायरमेंटल, हर तरीके के हमें लॉस देखने के लिए यहाँ पर मिले। Why did these disasters happens? तो इन पर्टिकुलर डिजास्टर्स के बारे में बताया गया है। एक है आपका फुकुशिमा दाइची न्यूक्लियर डिजास्टर और दूसरा है चेरनोबिल डिजास्टर। एक पॉइंट जो आपको यहाँ पर याद रखना है वो ये है कि जो आपका फुकुशिमा दाइची न्यूक्लियर डिजास्टर हुआ ये एक नेचुरल कॉज के कारण हुआ, और जो दूसरा आपका डिजास्टर है चेरनोबिल डिजास्टर, ये ह्यूमन जो एरर है उसके कारण यहाँ पर हुआ, इंसान की गलती के कारण यहाँ पर हुआ। तो दोनों के बीच में आपको डिफरेंस यहाँ पर पता होना चाहिए कि क्या है। तो हमने दोनों तरीके से देखा भाई, ह्यूमन कॉज भी हो सकता है, नेचुरल कॉज भी हो सकता है। जापान में ये हुआ आपका फुकुशिमा वाला 11 मार्च 2011 को, और इसमें क्या हुआ कि and generally it generally happens when there is a significant displacement in the land below sea. समुद्र के नीचे की ज़मीन में बड़ा डिस्प्लेसमेंट देखने के लिए मिला, बड़ी सुनामी यहाँ पर आई और सुनामी के कारण जो वॉल्स थी जिससे आपका ये न्यूक्लियर रिएक्टर पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड था, वो वॉल यहाँ पर टूट गई, जिसकी वजह से आप देखोगे कि ये सिचुएशन यहाँ पर आई। Okay, Japan has a very complex geotectonic framework. वहाँ पर लगातार आप देखेंगे कि भूकंप आते रहते हैं और फोर प्लेट बाउंड्रीज पर जापान जो है वो टिका हुआ है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। चार प्लेट बाउंड्री एक दूसरे के अंदर जा रही हैं, एक है यूरेशियन, एक है पैसिफिक नॉर्थ अमेरिकन, एक है फिलीपींस सी प्लेट, ठीक है। तो चार हो गई, एक है यूरेशियन, दूसरी पैसिफिक, तीसरी नॉर्थ अमेरिकन और फोर्थ है फिलिपीनियन सी प्लेट। ओके, ये चारों की चारों प्लेट्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। इन प्लेट्स के एक दूसरे के नीचे सबडक्शन और सबमर्जन के कारण यहाँ पर आपको ये चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी कि the Pacific plate is subducting below the north eastern part of the Japan, और उसकी वजह से ये चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी कि भारी मात्रा में सुनामीज आती हैं। और tsunamis are also seen to visit this island from time to time, लगातार सुनामियाँ देखने के लिए मिलती हैं, जिसकी वजह से जो टेक्नोलॉजी है जो कि जापानीज़ ने डेवलप यहाँ पर की है, like building wall to the sea, समुद्र के किनारे पर ऊंची ऊंची दीवारें बना दो, लेकिन उससे भी आपको कोई भी इफेक्ट देखने के लिए नहीं मिल रहा है। ग्यारह मार्च को यही हुआ, सुनामी यहाँ पर आई और फुकुशिमा दाइची रिएक्टर की जो सी वॉल थी वो यहाँ पर चली गई, वो ख़त्म हो गई और the water entered in the energy generating machine, energy generating machines के अंदर वाटर यहाँ पर चला गया, जिसकी वजह से डिजास्टर देखने के लिए मिला। बहुत डेथ हुई यहाँ पर, आप देख सकते हो कि लगभग ग्यारह हज़ार लोगों की डेथ हुई और एक लाख साठ हज़ार जो है वो डिस्प्लेस किए गए। दूसरा था चेरनोबिल डिजास्टर, ह्यूमन एरर के कारण यहाँ पर हुआ और इसमें जो एनर्जी स्टोरिंग कैपेसिटी थी रिएक्टर की, उससे ज़्यादा कैपेसिटी पर यहाँ पर आपकी न्यूक्लियर रिएक्शन यहाँ पर कराई गई। ओके, तो जिसकी वजह से जो रेडियो एक्टिव एनर्जी है वो पूरे यूरोप में यहाँ पर स्प्रेड हुई और ये चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। Sea wall and coastal forest यहाँ पर हमने लगाए, इन्होंने कुछ भी हेल्प नहीं की। जापान की अगर हम बात करें, जापान ने सी वॉल्स बनाई, बड़ी बड़ी दीवारें बनाई और साथ ही साथ कोस्टल फॉरेस्ट भी यहाँ पर तैयार किए, लेकिन उनका भी इम्पैक्ट यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिला। जापान की कोस्ट लाइन लगभग 800 किलोमीटर की है और सुनामीज, अर्थक्वेक के डेंजर से बचने के लिए इस तरीके की टेक्नोलॉजीज़ यहाँ पर बनाई जाती हैं जो कि रेजिलिएंट होती हैं और नेचुरल डिज़ास्टर का इम्पैक्ट कम से कम करने के लिए ये चीज़ें यूज़ की जाती हैं। इंडिया ने भी बड़ी मात्रा में जो सुनामी है वो यहाँ पर झेली है, लाइक 2004 है, सुमात्रा से यहाँ पर जनरेट हुई और इंडिया में भी इन चीज़ों को यहाँ पर झेला गया। One can imagine the ferocity of these waves generated in close vicinity of one shore. The Japanese know that know all too well the impact these waves have on their life. तो ये कुछ मोटे मोटे पॉइंट आपको यहाँ पर पता होने चाहिए कि भाई ये चीज़ें भी आपके यहाँ पर चलती हैं। अगर हम बात करें कोस्टल फॉरेस्ट की, तो जापान ने कोस्टल फॉरेस्ट यहाँ पर तैयार किए। एक समुद्र है, उसके कोस्ट पर पेड़ यहाँ पर लगा दिए, बहुत सारी ग्रीन वॉल्स यहाँ पर तैयार की, ओके, ताकि जो सुनामी का इम्पैक्ट है उसको यहाँ पर कम किया जा सके। इससे क्या है कि सुनामी की जो स्पीड है, वो एनर्जी है, वो यहाँ पर आपकी कम हो जाती है जब वो लैंड पर पहुँचता है, क्योंकि पेड़ों के द्वारा उसको यहाँ पर रोक लिया जाता है और डैमेज को रिड्यूस यहाँ पर किया जाता है। ओके, लेकिन 2011 में ऐसा भी कुछ नहीं हुआ और बल्कि ये जो यहाँ पर आपके पेड़ लगाए गए थे ये और ज़्यादा घातक यहाँ पर साबित हुए और क्योंकि ये पेड़ टूट गए, ठीक है, ये आपकी सुनामी बहुत हाई एनर्जी से आई और ये सारे के सारे पेड़ अपरूट हो गए, मतलब टूट गए। और टूटने के साथ साथ आप देखो कि जो और ज़्यादा वॉल्स थी वो यहाँ पर ख़त्म हुई। ओके, क्योंकि मटेरियल भी अब उसको यहाँ पर मिल गया जिसको एनर्जी यहाँ पर मिली। ओके, ये चीज़ें मिली। इवैक्यूएशन सेंटर्स बनाए, मेंटल हेल्थ पर भी असर यहाँ पर पड़ा और बहुत सारे इवैक्यूएशन सेंटर, रेस्क्यू सेंटर्स तैयार किए गए। 2011 की सुनामी के बाद जापान के अंदर आप देखो ये हाई इंटेंसिटी सुनामी थी और उसके बाद से ये रेस्क्यू सेंटर्स यहाँ पर लगातार बनने शुरू हो गए। और कभी भी किसी भी तरीके का नेचुरल डिजास्टर यहाँ पर आता है लाइक एक्सटेंसिव सुनामी जोन्स वगैरह के अंदर, तो वहाँ पर ये सब काम यहाँ पर किए जाते हैं। न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में एक टर्म दी गई थी कि nuclear energy is measured in becquerel, तो बेकरल में इसको यहाँ पर मेज़र किया जाता है। ये एक जनरल पॉइंट है जो कि कई एग्जामों में पूछा भी गया है। ओके, तो ये एक टर्म है। ओके, और एक बेकरल इक्वल्स होता है the energy required to decompose one nucleus in one second. एक सेकंड में एक न्यूक्लियस को डीकम्पोज करने के लिए जितनी एनर्जी की ज़रूरत होती है उसको एक बेकरल कहते हैं। और इस तरीके से आपको ये चीज़ें मिलेंगी। ये नाम दिया गया हेनरी बेकरल के नाम पर, जिन्हें दो हज़ार, अ, नाइनटीन ज़ीरो थ्री में नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था, और ये चीज़ आपको मिलेगी। तो the total radioactive energy जो चेरनोबिल डिजास्टर से रिलीज़ हुई वो was ten times more than the release at Fukushima. दस गुना ज़्यादा एनर्जी यहाँ पर चेरनोबिल डिजास्टर से रिलीज़ हुई। But the contaminant issue and the contaminant fires and explosion occur on the nuclear reactor put the administration in dilemma. सारी दुनिया यहाँ पर इस चीज़ को लेकर के, अ, अ, संदिग्ध हो गई कि भाई अगर न्यूक्लियर डिजास्टर उनकी कंट्री में हुआ तो वो किस तरीके से करेंगे। तो उससे पहले आपको कुछ डिजास्टर मैनेजमेंट के, अ, इश्यूज़ को थोड़ा सा कवर करना पड़ेगा। लाइक आप जो है, अ, ट्वेंटी किलोमीटर्स ऑफ पैरामीटर जहाँ पर भी आपका, अ, न्यूक्लियर रिएक्टर है उसके अंदर आपको इवैक्यूएशन रेफ्यूजी सेंटर्स तैयार करने पड़ेंगे और ये सब काम आपको यहाँ पर देखने पड़ेंगे। Okay, the effect after, effect after यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि, अ, दोनों के दोनों जो इश्यूज़ यहाँ पर हुए, न्यूक्लियर एनर्जी की फिलोसफी है कि रिन्यूएबल एनर्जी के रूप में यूज़ किया जा सकता है, उस पर सवाल उठने शुरू हुए। There have been questions and doubts raised on the desirability of using the energy that is prone to the terrible effect and consequences. इस पर सवाल उठने शुरू हुए, क्या हमें न्यूक्लियर एनर्जी को प्रोड्यूस करना चाहिए। Okay, the atomic bombing create trans, फिर ऊपर से एटॉमिक बॉम्बिंग का भी फियर यहाँ पर उठना शुरू हुआ। चेरनोबिल और, अ, फुकुशिमा डिजास्टर्स के कारण ये फियर और ज़्यादा यहाँ पर बढ़ गया। तो न्यूक्लियर डिजास्टर्स ने बहुत सारी लाइफ्स हमारी यहाँ पर ली हैं और चेरनोबिल एक्सप्लोजन के कारण भी आपको देखने के लिए मिलेगा कि, अ, अ, जो इकोनॉमिक नुकसान है वो भी यहाँ पर देखने के लिए मिला है। तो अभी भी इन चीज़ों पर सवाल है, बट चूँकि एनर्जी डिमांड यहाँ पर बढ़ रही है तो हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है। हम कर क्या सकते हैं, हम ये सिर्फ कर सकते हैं कि जो एनर्जी रिएक्टर्स हैं उनके चारों तरफ सेफ्टी का पूरा ध्यान रखा जाए, किसी भी तरीके की कोई भी गलती, ना ह्यूमन एरर हो ना ही न्यूक्लियर डिजास्टर हो, सभी को यहाँ पर रोकने के लिए वर्क करना पड़ेगा, डिजास्टर मैनेजमेंट को अच्छा करना पड़ेगा। इसके अलावा नॉन कन्वेंशनल एनर्जी यहाँ पर लिखा हुआ है। अगर हम देखें न्यूक्लियर एनर्जी को मैंने बताया कि अभी भी क्लीनेस्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी के रूप में कंसिडर किया जा रहा है। अगर आप उसके अंदर जो निकला हुआ रेडियो एक्टिव वेस्ट है उसको डीकम्पो उसको डिस्पोज कर लेते हो सही तरीके से, ओके, तो जो न्यूक्लियर वेस्ट वहाँ पर जनरेट होता है, अगर आप उसको आ, सही कर लेते हो, आ, उसको सही से मैनेज कर लेते हो, तो आपका ये क्लीन फ्यूल के रूप में यहाँ पर आप इसको यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर हम बात करें एक्सीडेंट्स की, अगर हम इनको रोक पाए तो हमें इस एनर्जी को कंटिन्यू रखना चाहिए, हम न्यूक्लियर एनर्जी को यूज़ कर सकते हैं। लिखा हुआ है we are okay with this energy, अगर हम अवॉइड कर सकते हैं एक्सीडेंट्स को। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है, क्योंकि फॉसिल फ्यूल तो अब हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, क्योंकि हमें प्लैनेट्स को बचाना है। टू डिग्री सेंटीग्रेड से कम तापमान रखना है, वन पॉइंट फाइव डिग्री तक रोकने की कोशिश करनी है। आईपीसीसी की रिपोर्ट्स ये सब बातें यहाँ पर कहती हैं। Okay, has the downfall for nuclear energy begun? तो क्या दोनों जगह पर जो ये डिज़ास्टर हुए इतने बड़े बड़े, उसके बाद न्यूक्लियर एनर्जी प्रोडक्शन कम हुआ, क्या हुआ? तो जैसे ही यहाँ पर डिज़ास्टर हुआ 2011 वाला फुकुशिमा के अंदर, जापान ने अपने चौदह जो बारह रिएक्टर्स थे उनको परमानेंटली क्लोज कर दिया, उनको बंद कर दिया कि अब किसी तरीके की न्यूक्लियर एनर्जी जनरेट नहीं होगी। चौबीस ऐसे थे जिनको टेम्परली यहाँ पर बंद किया गया और बारह ऐसे थे जिनको परमानेंटली यहाँ पर बंद कर दिया गया। तो ये हमको इम्पैक्ट देखने के लिए मिलेगा कि ये चीज़ें हुई। फर्स्ट रिएक्टर जो है न्यूक्लियर वो 1951 में बनना शुरू हुआ, फिर इस तरीके से आगे और चीज़ें चली। इस चीज़ को आप यहाँ पर छोड़ सकते हो। अगर हम करंटली देखें, लगभग पचास से ज़्यादा न्यूक्लियर रिएक्टर्स सोलह से ज़्यादा कंट्रीज़ के अंदर यहाँ पर हैं। China is the forefront by constructing the sixteen reactor followed by India and South Korea. In China के पास सोलह रिएक्टर्स हैं न्यूक्लियर से रिलेटेड, इंडिया के पास भी काफ़ी भारी मात्रा में और साउथ कोरिया के पास भी अच्छे हैं। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर मिलेगी। ये इतना पॉइंट आपको पता होना चाहिए था न्यूक्लियर डिजास्टर से रिलेटेड। उसके बाद ब्लास्ट फॉर कंस्ट्रक्टिव पर्पस, ये सी एस आई आर की स्टडी है, अस्सी साल हुए हैं इनको बने हुए और इनकी एक एक जो काम है वो यहाँ पर आपको गिनाया जा रहा है। लाइक अगर हम देखें इस आर्टिकल में ज़्यादा कुछ काम का नहीं है। कंस्ट्रक्टिव पर्पजेज़ के लिए आपको लाइक कोई टनल बनानी है तो आपको माउंटेन एरिया को आ, आपके उसको अंदर होल करना पड़ेगा आपको, ठीक है। माउंटेन एरिया के अंदर आपको दिखेगा कि केव अगर आपको क्रिएट करनी है या फिर आपको पास यहाँ पर बनाना है अब व्हीकल्स के गुजरने के लिए, तो आपको उसमें टनल यहाँ पर क्रिएट करनी पड़ेगी और उसके लिए आपको उसको ब्लास्ट करना पड़ेगा। तो ये आता है कि ब्लास्ट फॉर कंस्ट्रक्टिव पर्पज़ अगर आप करते हैं तो उसमें कुछ आप अच्छी जो टेक्निक है उनका यूज़ करें, like modified pre speed blasting या शॉक रिलीफ ब्लास्टिंग का यूज़ आप कर सकते हैं। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर मिलेगी। तो माइनिंग हो, कंस्ट्रक्शन हो, इन सभी में एक्सप्लोजिव्स का यूज़ यहाँ पर किया जा रहा है। और इसके लिए आपकी एक नई टेक्नोलॉजी आई जिसका नाम है कंट्रोल्ड ब्लास्टिंग टेक्नोलॉजी, जो कि सी एस आई आर के अंदर इंस्टीट्यूट है, central institute of mining and fuel research, उन्होंने यहाँ पर डेवलप की है। माइनिंग रिसर्च के अंदर लीडर, लीडर जो आपका इंस्टीट्यूट है वो यही है। ओके, तो ये आपके जो ब्लास्टिंग के साइड इफेक्ट होते हैं उनको यहाँ पर कम कर सकता है। दिल्ली, मुंबई जैसी जगहों पर जो कि अर्बन सिटीज़ हैं वहाँ पर इस तरीके से ब्लास्टिंग करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो आपको कंट्रोल वे में ब्लास्टिंग करके कंस्ट्रक्टिव पर्पजेज़ के लिए यूज़ करना पड़ेगा और इसके लिए मॉडिफाइड प्री ब्लास्टिंग टेक्निक और इसके अंदर शोक रिलीफ ब्लास्टिंग कंसिस्ट होती हैं। ये दोनों की दोनों प्रैक्टिसेस इस कंट्रोल्ड ब्लास्टिंग टेक्नोलॉजी के अंदर में आती हैं।
ओके, तो इतना आपको याद रखना है, बाकी आपको इससे ज़्यादा याद नहीं रखना। इसके बाद not merely public transport but green too from footprint to the toe print. तो यहाँ पर बेसिकली जो बात हो रही है वो बात हो रही है आपकी ट्रांसपोर्ट सेक्टर की। ट्रांसपोर्ट सेक्टर को डीकार्बोनाइज करने की बात हो रही है, ये वर्ड को याद रखना, डीकार्बोनाइज। वहाँ से जो कार्बन के इमिशंस होते हैं वो नहीं होने चाहिए, ताकि हम अपना जो कार्बन फुटप्रिंट है उसको कम से कम रख सकें, कम से कम कार्बन डाइऑक्साइड जनरेट हो, कम से कम कार्बन पॉल्यूशन यहाँ पर हो। एग्जाम्पल दिया गया स्वीडन का, Sweden with 90% of the vehicle kilometres traverse by the buses, और ये जो है वो रिन्यूएबल फ्यूल से यहाँ पर चलाए जाते हैं। स्वीडन के अंदर 90% जो व्हीकल्स हैं वो रिन्यूएबल एनर्जी से चलते हैं। बायोडीजल है, बायोगैस है, बायोएथेनॉल है, इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है, इन सब चीज़ों से चलते हैं यहाँ पर। What it has achieved many seems utopian for the large democracies. ये जो चीज़ें हैं रिन्यूएबल सोर्सेज चलाने की, ये कई बड़ी डेमोक्रेसीज़ के लिए खतरा है, लाइक खतरा नहीं मतलब पॉसिबल नहीं है इंडिया जैसी बड़ी डेमोक्रेसीज़ के लिए, बट फिर भी हम जो है वो इन सब चीज़ों पर फोकस करते हैं। लाइक इंडिया ने भी इन चीज़ों पर काफ़ी प्रमोट किया है। लाइक आप देख सकते हो कि नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी यहाँ पर लॉन्च की है, सतत इनिशिएटिव यहाँ पर लॉन्च किया है बायोगैस के प्रमोशन के लिए। ओके, तो इस तरीके के कुछ आपको मिलेगा कि road map for ethanol blending यहाँ पर इसको लॉन्च किया है, ई ट्वेंटी प्रोग्राम यहाँ पर लॉन्च किया है, ठीक है, ये सब चीज़ें इंडिया ने भी यहाँ पर लॉन्च की हैं। तो यहाँ पर जो बात है वो स्वीडन के बारे में ही बताई गई हैं और इसीलिए इसको सिर्फ थोड़ा सा ही यहाँ पर देखेंगे। ट्रांसपोर्ट सेक्टर के अंदर से क्लाइमेट चेंज के रिलेटेड कई सारे पोल्यूशन होते हैं और उसको रोकने के लिए ट्रांसपोर्ट सेक्टर को डीकार्बोनाइज करने की ज़रूरत है। इसके अलावा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स भी यहाँ पर पूरे करने हैं जो कि यूनाइटेड नेशंस के हैं। तो इसके लिए हमें ऐसी जो टेक्नोलॉजीज़ हैं जो कि रीयूजेबल हों, रिसाइकलेबल हों या फिर रिन्यूएबल हों, ठीक है, उनको यहाँ पर यूज़ करना है। Like public bus transportation system को यहाँ पर ग्रीन करना है, उसके अंदर ई ई वी आपकी जो इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसीज़ हैं उनको यहाँ पर लॉन्च करना है। ये सब चीज़ें आपको नज़र आएंगी। स्वीडन की बात की गई है, स्वीडन के बारे में लिखा हुआ है, आ, यहाँ पर आप देखो कि ईयू रेगुलेशन से मोटिवेटेड है और काफ़ी अच्छा किया है। पॉलिटिकल हर्डल्स भी हैं, पॉलिटिकल सपोर्ट भी है, उसके बावजूद भी आप देखो कि काफ़ी सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो इन्होंने सॉल्व की हैं। इनको छोड़िए आप यहाँ पर, ओके। और स्वीडन के बारे में ही है, इसीलिए ज़्यादा डिटेल में इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इन्होंने हाइड्रोजनेटेड वेजिटेबल फ्यूल्स को भी यहाँ पर यूज़ किया जो कि 2014 से ऑलरेडी पॉपुलर हैं और ट्रांसपोर्टेशन फ्यूल के रूप में यहाँ पर यूज़ किए जाते हैं। ऑलराइट, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी और इतना आपको यहाँ से पढ़ना है, ज़्यादा इसको डिटेल में मत जाइएगा, ओके। तो ये चीज़ आपको मिलेगी। उसके अलावा लिखा हुआ है दो आर्टिकल्स यहाँ पर थे, एक तो इसके बारे में था कोई चूहा वगैरह इसके बारे में था, और दूसरा आपका वैज्ञानिका के बारे में था। ये आर्टिकल्स भी आपके काम के नहीं है तो इनको भी आप इग्नोर करेंगे, ठीक है। तो ये सारे आर्टिकल्स आपके यहाँ पर पूरे होते हैं और ये मैगजीन आपकी पूरी हो जाती है, ठीक है। और ये आपके साइंस एंड टेक यहाँ पर पूरा हुआ और इससे ज़्यादा हमको इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए वीडियो को एंड करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके जाना। Thanks for watching, take care.